नमस्कार जी, मैं मंजू। आज अक्टूबर की 28 तारीख है। मैं अपने बहन भाइयों को Poppy के जो सीड अभी grow करना सिखाऊँगी। grow करना तो आप खूब जानते ही होंगे। हम Mini Garden जो बनाना सीखेंगे तो घर में कोई वेस्ट मटेरियल पड़ा है, जैसे कोई थर्मोकोल का डिब्बा पड़ा है, या फिर कोई और कुछ भी आप ले सकते हैं, जहाँ कोई कोई ऐसे गत्ते का डिब्बा हो तो उसमें फिर आप पोली शीट अंदर चढ़ा के और होल्स बना ले। मैंने कई बार सिखाया हुआ है। तो बहुत जैसे गहरे में नहीं भी होते हैं, थोड़ा सा तो गहरा होना चाहिए ताकि जड़ें फैल सके, तो उनमें आप लगा सकते हैं, या फिर छोटी छोटी जो बास्केट हैं उनमें भी ये grow हो जाते हैं। तो मैं अपना थर्मोकोल का डिब्बा दिखाऊंगी और मेरे गार्डन में लास्ट ईयर के वीडियो भी आप सर्च कर सकते हैं। मैंने Mini Garden बना रखा हुआ था और थर्मोकोल के डिब्बे में और छोटी छोटी टोकरियों में भी आप इन्हें लगा सकते हैं और transplant भी कर सकते हैं। और इस पे अगर Poppy पे पूरी जानकारी पाना चाहते हैं तो video number 96 देख सकते हैं Manju Nature Lover चैनल पर। और भी इसके खूब सारे वीडियोस हैं। फिर सर्च करने के लिए Poppy dot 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 Manju Handa organic gardening भी कर सकते हैं, या दूसरे चैनल का नाम लिख सकते हैं, तो आ, मेरे जो इस पे वीडियो बने हुए हैं वो शो होंगे। तो ये महीना ख़त्म होने पर है और आज भी जो मेरा गार्डन, ये देखिए खूब सारा ढेर सारे फ्लावर्स जो इसमें खिल रहे हैं। हालांकि काफ़ी सारे पॉट्स मैंने खाली कर दिए हैं और ये वाटर लिली भी मेरे खूब दूर से दिख रहे होंगे खिल रहे हैं। तो इस तरह से ये मेरा गार्डन आ रहा है। तो चलिए अभी मैं आपको जो मैंने डिब्बा खाली किया था तो उस डिब्बे में मैंने गर्मियों में समर पॉइंटसेटिया, जिसे कि वाइल्ड पॉइंटसेटिया भी कहा जाता है, तो वो grow किया था। तो वो सारे पौधे मैंने निकाल दिए, हालांकि वो अच्छे चल रहे थे अभी भी, तो क्योंकि मुझे चाहिए था फिर Poppy के लिए मैंने Mini Garden tiyar karna था, तो मैं दिखाती हूँ। तो इस तरह से छोटे से पोट में मैंने ये Poppy के कुछ सीड ये grow कर दिए हुए हैं और इन्हें बड़े केयरफुली जो है पानी डालना है। तो प्लास्टिक का पोट है इसलिए जल्दी पानी सूखता नहीं है। जब थोड़ा सा हल्का सा सूखने लगे तो फिर धीरे से पानी डालना है। तो शुरू शुरू में इनकी ग्रोथ बड़ी ही स्लो होती है। तो जैसे ये छोटा सा पोट है ना, तो इसमें आप अगर एक पौधा लगाएं तो बहुत ही अच्छे से चलेगा, दो भी लगा सकते हैं। तो इससे ज़्यादा नहीं लगाना है, फिर वो पौधे जो है बिल्कुल बारीक बारीक होंगे और अच्छे से फूल भी नहीं आएंगे। तो मैं थर्मोकोल का डिब्बा दिखाती तो छाया पड़ रही है, ये ठीक से नहीं आ रहा। तो ये थर्मोकोल का डिब्बा, इसमें मैंने खूब कई सारे कई बारी कई कुछ grow करती हूँ। तो इस तरह से मैंने जो है ये वाइल्ड पॉइंटसेटिया मैंने इसमें से ये निकाल लिया है सब, और मिट्टी सूख चुकी है मेरी और ये भुरभुरी है। तो ये मिट्टी जो मैंने किचन वेस्ट से जो तैयार की थी बड़ी पहले, तो अब मैं आपको बताती हूँ। तो ये देखिए ज़्यादा गहरा नहीं है, ये खुरपी है जैसे, तो ये इतना इतना का है, इतना का गहरा है ये। तो इसमें बहुत ही अच्छा खूबसूरत गार्डन बन के तैयार होता है। तो मेरे को ऐसे इस तरीके से मैं बैठी हूँ कि मेरी छाया पड़ रही है। तो ये थर्मोकोल का डिब्बा ये देख लीजिए, इतना सा है ये। तो इसी में मैं एक Mini Garden जो है ये तैयार करूँगी। तो मेरे ख्याल से अभी दिख ही रहा होगा आपको ऐसे इस तरह से। तो चलिए पहले मैंने मिट्टी को ये जो ये इस तरह से सेट हो गई है मेरी, है तो बुरबुरी ऐसे खुरपी मारो तो ये देखिए अच्छी मिट्टी, मतलब ढीले वाली नहीं है, तो इसको पहचान है कि ये अच्छी मिट्टी है, ये भुरभुरी जैसी। मैं कर लेती हूँ फिर बताती हूँ। तो ये मेरे अपने गार्डन का चुना हुआ सीड है और विनर्स को भी मैंने ये Poppy के सीड दिए हैं, तो वो grow कर सकते हैं। तो इससे तो बहुत ढेर सारे पौधे तैयार हो जाएंगे और इतने हमें रखने नहीं है। तो वो फिर अगर मेरे पास कोई छोटे गमले या कोई बास्केट खाली पुरानी होती हैं तो मैं फिर उनमें transplant कर दूँगी और ज़्यादा अगर नहीं हुए तो फिर मैं अपने पास पड़ोस में भी अपने फ्रेंड्स को देना पसंद करती हूँ और इसमें कुछ एक पौधे रखूँगी। तो चलो बाद में बस ऐसे स्प्रिंकल कर देना है ये पूरे ऐसे इस तरह से, ये इस तरह से स्प्रिंकल कर देना है। तो सॉरी मेरे को बैठने की जगह नहीं मिल रही, मेरी ना छाया पड़ रही है इस तरह से, बस ये ऐसे सारे कहीं। तो वैसे तो हम बाद में भी लगा सकते, पर मैंने सोचा कि इसमें लगाऊंगी और फिर आराम से बस ऐसे कर दिए। और मुझे इसको मिक्स करने की अभी ज़रूरत नहीं है क्योंकि मिट्टी मैंने भुरभुरी कर दी है और अपने आप ये सीड नीचे चले गए होंगे। और अब हम जो है पानी इसको मॉइस्ट रखेंगे, ये इस तरह से मॉइस्ट रखेंगे। तो मैं पानी दे लेती हूँ फिर बताती हूँ। तो ये मैंने पानी दे दिया है और मिट्टी को हल्का मॉइस्ट ही रखना है बस इस तरह से। और आराम से पानी, जब छोटी पौध निकलने लगेगी तो आराम से पानी देना, ऊपर से नहीं देना, साइड से धीरे धीरे जहाँ हाथ लगा के डालना है ताकि पौध हमारी मरे नहीं। तो ये सीधी धूप में ही है, इसको मैं हिलाती नहीं हूँ क्योंकि गिलहरियों ने एक साइड से ये देखिए वो खा लिया हुआ है मेरा थर्मोकोल का डिब्बा। तो ये फेंकने ही वाली थी मैं, फिर मैंने कुछ और grow कर दिया और चल ही रहा है उसके बाद से। तो हालांकि टॉम ने भी ये यहाँ से कर दिया। तो बहुत ही अच्छा लगाने के इस तरह के डिब्बे, तो आप किसी भी तरह के डिब्बों का इस्तेमाल कर सकते हैं और कुछ कुछ पौधे लगा सकते हैं। ज़्यादा घने अगर टोकरी में लगाएंगे ना फिर पौधे जो है बड़े बारीक और फूल का साइज़ भी थोड़ा छोटा सा होगा। तो अगर कम पौधे रखेंगे तो इसमें फिर हम इतनी इतनी, ये हाथ देख रहे हैं ना, इतनी इतनी स्पेस देके फिर पौधे छोड़ देंगे और बाकी के निकाल देंगे, कहीं भी लगा देंगे। तो फिर वो पूरा गार्डन जो है खिलता हुआ बहुत ही Mini Garden सुंदर लगेगा।
तो जैसे गुलाई वाली वो पंद्रह पंद्रह बीस बीस वाली बास्केट होती हैं तो उसमें भी आप दो पौधे जैसे रख सकते हैं। तो मिट्टी अगर उनमें आ जाती है तो रूट्स जो हैं नीचे के बजाय फिर चौड़ाई में फैल फैल जाती हैं और उससे वो खुराक ले लेती हैं। तो इस तरह से आप अपना गार्डन Poppy के फ्लावर से सजा सकते हैं। तो video number 96 का मैं जो लिंक दे दूँगी आपको वीडियो में तो वो पूरा आप देख सकते हैं और और भी कई सारे वीडियोज़ आप देखना चाहें तो देख सकते हैं Poppy पे। और एक हफ़्ते के अंदर जो है जर्मिनेशन स्टार्ट हो जाती है। और शुरू शुरू में मैंने बोला ना, बहुत ही स्लो ग्रोथ होती है। और अगर लंबे टाइम तक आप ढेर सारे पौधे एक ही जिसमें भी सीडलिंग तैयार कर रहे हैं उसमें रहने देते हैं तो फिर पौधों की ग्रोथ अच्छे से नहीं होती है। तो अगर आपको transplant नहीं जल्दी करने हैं तो थिनिंग कर दीजिए, कुछ पौधे मतलब निकाल दीजिए। तो हालाँकि फिर फिर इससे क्या होता है, बाकी पौधों को खुराक मिलती है और वो हेल्दी होते हैं और हेल्दी होंगे तो फिर हमारे फ्लावर्स भी बड़े साइज़ के आएँगे। इसी के साथ नमस्ते जी, शुक्रिया। और हमने 25 को जो मैंने डेलिया की सीड डाले थे तो आज जो सुबह देख रही हूँ दो दिन के बाद जर्मिनेशन स्टार्ट हो चुका है तो मैं दिखाती हूँ। तो ये देख रहे हैं आप, ये जर्मिनेशन स्टार्ट हो चुका है। ये इस तरह से निकल ही रहे हैं अभी ये सब। तो जो मेरे बहन भाई कुछ कुछ दिनों बाद जो इसके Poppy के सीड grow करना चाहते हैं तो उनके गार्डन में लंबे टाइम तक जो फ्लावर्स फिर बने रहते हैं। गर्मियों से पहले तक जैसे जो शुरू में जल्दी लगाए हैं वो जल्दी खिलेंगे, उसके बाद वाले जो जैसे जैसे पौधे तैयार होते जाएँगे, न्यू न्यू पौधों पे जो फ्रेश प्लांट्स होते हैं उन पे खूब अच्छे भरे और नए नए फूल और ताज़े खूब ज़्यादा आते हैं। और बाकी कुछ पूछना चाहते हैं, वैसे मैंने वीडियो में सारी जानकारी दी हुई है, तो जब मैं transplant करूँगी तो फिर आप देख सकते हैं। हाँ, transplant करते हुए कुछ पौधे इनके चलते हैं और कुछ नहीं भी चलते हैं, ऐसा होता है। इसी के साथ नमस्ते जी, शुक्रिया।